नमस्कार मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे YouTube चैनल में। मित्रों, आस्तीन का सांप डंक मारेगा। 20 अगस्त शुक्रवार के दिन तुला राशि वाले लोगों के जीवन में यह घटनाएँ होकर रहेंगी, नहीं टाल सकते, चाहे तो आप हमसे लिखवा कर ले सकते हैं। मित्रों, भगवान मनुष्य के जीवन में जब भी शुभ समय की शुरुआत करते हैं, कोई न कोई अच्छे परिणामों की प्राप्ति, शुभ संकेतों की जरूर प्राप्ति करते हैं, जिससे कि मनुष्य को यह एहसास हो सके कि मनुष्य के जीवन में शुभ समय की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में अब आपकी बार आप लोगों के जीवन में भी कुछ ऐसा ही बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा। ऐसे में वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप सबों से विनती करेंगे कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि तुला राशि के लोगों को भाग्य का साथ मिलने वाला है। आप लोगों के आने वाला समय सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित कर पाने में आप काफ़ी सक्षम होंगे। व्यापार व्यवसाय में बढ़ोतरी होने से धन दौलत में भी बढ़ोतरी होंगे। आपकी आर्थिक स्थितियों में बहुत ही ज़्यादा सुधार होने के साथ साथ आप लोगों के जीवन में खुशियों का पल भी आने वाला है। कार्य क्षेत्र में भी बहुत ही जल्द बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति भी होने वाली है और कोर्ट कचहरी से वाद विवादों से आपको मुक्ति मिलेंगे। व्यापारियों और कारोबारियों को भी धन लाभ की प्राप्ति होंगे। नौकरी कर रहे लोगों को भी नौकरी के क्षेत्र में पदोन्नति के मौके प्राप्त होंगे। कार्य क्षेत्र में आप लोगों को बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति भी होने वाली है तथा इस समय के दौरान आपको हर कार्य में सफलता मिलेंगे। जीवन साथी का प्रेम और सानिध्य भी आपको प्राप्त होने वाला है, जिनकी वजह से आप बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न होंगे, बहुत ही ज़्यादा खुश रहेंगे और आप लोगों के सोचे हुए ज़्यादातर कार्य भी अवश्य ही पूर्ण होने वाले हैं। मित्रों, इस समय आपकी आय में लगातार बढ़ोतरी होंगे। आपको आपके जीवन में कई प्रकार के परिवर्तन भी देखने को मिलेंगे तथा तुला राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप लोगों को माँ काली की कृपा से आपके भाग्य में बहुत ही बड़ा परिवर्तन होने वाला है, जिससे कि आपको कोई बहुत ही बड़ी खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। जब आप लोगों के ऊपर माँ काली की कृपा दृष्टि होंगे तो आप लोगों को कारोबार में पहले से अधिक धन लाभ भी होंगे। मानसिक और शारीरिक कष्टों से भी आपको मुक्ति मिलेंगे। समाज में आपको मान सम्मान की प्राप्ति होंगे। आप कुछ नए और अच्छे संबंधों को स्थापित कर सकते हैं। समाज में आपको मान सम्मान की प्राप्ति होंगे जो भविष्य के लिए फायदेमंद साबित होंगे।
आपकी मेहनत आपको पहचान के साथ साथ प्रशंसा भी दिलवाने वाली हैं और तुला राशि के जातकों को वित्तीय लाभ की प्राप्ति होंगे। बस आपको धैर्य और निरंतर प्रयासों को लगातार करने के ज़रूरत रहेंगे। कामकाज में आपको मन लगेंगे। आसपास किसी स्थान के यात्रा पर जाने का मौका भी प्राप्त कर सकते हैं और उधार दिया हुआ पैसा भी आपको वापस मिल सकेंगे। परिवार में सुखद वातावरण भी बना रहेंगे। आपके जीवन के अधूरी मनोकामनाएँ अवश्य पूरी होंगे। मानसिक तनाव भी आप लोगों का कम रहेगा, जिनकी वजह से आप बहुत ही ज़्यादा सफल होंगे और आप लोगों के बिछड़े हुए मित्रों से मिलने का मौका भी प्राप्त होने वाला है। तुला राशि वाले जातकों को आर्थिक क्षेत्र में तरक्की हासिल होंगे।
नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, दीपावली का पर्व इस साल 14 या 15 नवंबर को है। ऐसे में सही तिथि, शुभ मुहूर्त और लक्ष्मी पूजन की विधि क्या रहने वाली है, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे तथा आप किस समय माता लक्ष्मी जी और गणेश जी की पूजा करें जिनसे कि आपके घर में खुशहाली आ सके, धन दौलत की प्राप्ति हो सके। तो मित्रों, दीपावली का त्यौहार कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को मनाया जाता है। इस दिन माँ लक्ष्मी और गणेश जी का पूजन करने की मान्यता है। आमतौर पर यह पाँच दिनों का होता है, लेकिन इस बार पाँच दिवसीय दीपों का यह पर्व पाँच दिन के बजाय चार दिन का ही होगा। और छोटी दिवाली यानी रूप चौदस और दीपावली एक ही दिन मनाई जाएँगी। धनतेरस भी दीपावली के ठीक एक दिन पहले यानी तेरह नवंबर की रहेंगी। तिथियों में उतार चढ़ाव के कारण लोगों में इस बात को लेकर असमंजस की स्थितियाँ बनी हुई हैं कि दीपावली किस दिन मनाई जाएँगी। आज के इस वीडियो में हम आपको दीपावली का सही तिथि, लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त और इसकी पूजा विधि के बारे में भी बताएँगे सारी जानकारी विस्तार से। तो वीडियो को आप पूरा अवश्य देखें। उससे पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त के बारे में बात करें तो साल 2020 में दीपावली का त्यौहार 14 नवंबर शनिवार के दिन मनाया जाएगा। लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त शाम के पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से शाम के सात बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। प्रदोष काल का समय शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से शाम आठ बजकर सात मिनट तक रहेगा। वहीं वृषभ काल का समय शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से सात बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। अमावस्या तिथि प्रारंभ होंगी चौदह नवंबर शाम के दो बजकर सत्रह मिनट पर। वहीं अमावस्या तिथि समाप्त होंगी पंद्रह नवंबर प्रातः काल में। ऐसे में महा आपका महानिशित काल शुभ मुहूर्त। दीपावली के दिन महानिशित काल में माता काली की पूजा किया जाता है और महानिशित काल में पूजा मुहूर्त होता है रात्रि के ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से प्रातः काल बारह बजकर तीस मिनट तक। पूजा की कुल अवधि पैंतीस मिनट की होंगी। वहीं शास्त्रों के अनुसार दिवाली पर लक्ष्मी पूजन बहुत ही विशेष होता है। जिस दिन अमावस्या होती है उसी दिन दिवाली मनाई जाती है। अमावस्या तिथि पर संध्या काल और रात्रि शुभ मुहूर्त में माँ लक्ष्मी भगवान गणेश जी की पूजा आराधना की जाती है। संध्या काल के समय घर के पूजा स्थल पर चौकी पर लक्ष्मी गणेश जी की प्रतिमा को और जल से भरे लक्ष्मी जी के सामने घी के दीपक को जलाएं। इसके बाद हाथ में जल पुष्प लेकर सभी देवी देवताओं का आह्वान करें और विधिवत लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा अवश्य करें। पूजा में खीर, बतासे, पंचमेवा, गुड़, फल, फूल, मिठाई, कमल का फूल और माँ लक्ष्मी जी के प्रिय कोड़िया अर्पित करें। अब माता लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करें और श्री सूतक जी का पाठ करें। दिवाली पर महालक्ष्मी के पूजन के बाद तिजोरी और बही खाते का पूजन करें। पूजा के बाद घर के सभी कोनों में दिए जलाएं। दिवाली के दिन यदि आप माँ लक्ष्मी और गणेश जी के एक साथ धन के देवता कुबेर जी का भी पूजन करते हैं तो आपके लिए यह बहुत ही शुभ रहता है। ऐसे में इस बार आपकी दीपावली शुभ रहे, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।
आपके जीवन में कार्य क्षेत्र में उन्नति के अवसर मिल सकते हैं। आपको जीवन में लाभ की प्राप्ति होंगे। आपके जीवन में वैसे बदलाव होंगे। आपको अपने जीवन में कई बड़े परिवर्तन देखने को मिल सकते हैं। आपको प्रमोशन के कारण आपके सैलरी में बढ़ोतरी हो सकती है। आप आर्थिक रूप से काफ़ी मजबूत होंगे। आपके सभी कार्य सफलतापूर्वक पूरे होंगे। तकनीकी क्षेत्र से जुड़े लोगों को अच्छा फायदा मिल सकता है। आपके जीवन में खुशियां बढ़ सकती हैं। आप लोगों का किस्मत भी साथ देने वाली है। आपकी किस्मत पलट जाएंगी। पूरी तरह से आपके जीवन में आप भाग्यशाली रहने वाले हैं। आप अपने कर्जों से छुटकारा पाने वाले।